Instagram पे अगर आपको भी मल्टीपल फ़ोटोज पोस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आप Instagram पे मल्टीपल फ़ोटोज़ विद म्यूजिक के साथ यूज़ करना चाहते हैं बट आपको ऑप्शन नहीं मिल रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप पोस्ट डालना चाहते हैं मल्टीपल फ़ोटोज़ की, तो कैसे सोल्व करेंगे? देखिए, सबसे पहले तो आपको एक जो ज़रूरी काम है वो कर लेना है, प्ले स्टोर ओपन करना है एंड यहाँ पे Instagram लिख के Instagram को अपडेट कर लेना है। तो इस तरीके से आप Instagram लिखेंगे, मेरी अपडेटेड है तो मुझे अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरी बात, चलिए यहाँ पे मैं Instagram को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, तो अब आपको यहाँ पे बीच में एक प्लस वाला आइकन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से पोस्ट पे क्लिक कर देना है। पोस्ट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप सबसे बड़ी गलती क्या कर रहे हैं, आप डायरेक्ट किसी भी फ़ोटो पे क्लिक कर देते हैं। अगर आप फ़ोटो पे एक फ़ोटो पे क्लिक करेंगे तो ओनली एक ही फ़ोटो ऐड होगा, बाकी के फ़ोटो ऐड नहीं होंगे। यही आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जस्ट कैमरे के बराबर में एक ऑप्शन दिख रहा है मल्टीपल का, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको डिफरेंस फ़ोटो ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से आप जिस जिस फ़ोटो को ऐड करना चाहते हैं सिंपली उस पर क्लिक कर लेना है। इस तरीके से एक या एक से ज़्यादा जो भी फ़ोटो आप ऐड करना चाहते हैं उन्हें क्लिक कर लेना। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना, उसके बाद फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से थोड़ी लोडिंग लेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आप कैप्शन लिखना चाहते हैं यहाँ पे लिख सकते हैं। और नीचे यहाँ पे आपको एक म्यूजिक का ऑप्शन मिल रहा है, ऐड म्यूजिक पे क्लिक करेंगे तो सारे म्यूजिक आपके सामने आ जाएंगे। तो इस तरीके से आप इनको जो है नेक्स्ट यहाँ पे कैप्शन डालने के बाद आप इनको ओके कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। और नीचे से शेयर कर देंगे। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आपको अपने Instagram को प्रोफेशनल मोड पे लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो आ, ये जो सेटिंग्स है हमें नॉर्मल मोड पे ही ईजिली मिल जाती है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ, मेरा Instagram प्रोफेशनल मोड पे भी नहीं है। देखिए अकाउंट टाइप एंड टूल्स, यहाँ पे आप देखते देख सकते हैं स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट। ये देखिए कंटिन्यू करने के लिए आ रहा है। इसका मतलब है कि मैंने जो है अपना Instagram अकाउंट प्रोफेशनल मोड पे नहीं लगाया है। बस आपका जो Instagram है वो अपडेट होना चाहिए।